Hey friends, good morning, happy Janmashtami to everyone. आज की रीडिंग में हम लोग चेक करने वाले हैं कि Janmashtami के अवसर पर भगवान कृष्ण, भगवान राधे कृष्ण आपको क्या कहना चाहते हैं, आपको क्या एडवाइस देना चाहते हैं, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, आज के बाद आपकी लाइफ में क्या ब्लेसिंग्स आने लगेंगी, आपके लिए क्या गाइडेंस रहेगी, आपकी कौन सी मनोकामना पूरी होगी, जो भी ये कार्ड्स मुझे बताएंगे फ्रॉम Radha Krishna, मैं आपको बताने वाली हूँ। happyJanmashtami फ्रेंड्स, Janmashtami पर पूजा विधि विधान से करें, जो फास्ट रखते हैं वो फास्ट रखें, पूरी तरह से डिवाइन को समर्पित कर दें, सरेंडर कर दें, भगवान कृष्ण राधा को समर्पित कर दें, डेफिनेटली आपके मन की इच्छा जरूर पूरी होगी। So without wasting much time चलते हैं और चेक करते हैं भगवान कृष्ण आपको क्या कहना चाहते हैं। राधे राधे। श्री कृष्ण आपको कहना चाहते हैं कि आप बहुत बर्डन फील कर रहे हो, अपनी ज़िंदगी में बहुत बोझल फील कर रहे हो। आपको ऐसा लगता है कि चाहे कोई relationship हो, चाहे कोई कैरियर हो, सारी चीज़ों का भार सिर्फ और सिर्फ आपके शोल्डर्स पे है। सिर्फ आप एफर्ट्स लगाते हो हर कामों में बहुत ज़्यादा, और सामने से आपको उतना सपोर्ट नहीं मिलता। अगर आप फैमिली में भी हो तो पूरी फैमिली का प्रेशर आपके ऊपर ही है। तो भगवान कृष्ण आपको कहना चाहते हैं कि इस प्रेशर से बाहर निकलो, अपनी लाइफ में थोड़ा सा इंजॉय करो, रेस्ट करो, अपना टाइम निकालो, इंजॉय करो, एंटरटेन करो, मेडिटेशन या फिर योगा सेंटर ज्वाइन करो एंड म्यूज़िक सुनो, डांस करो, कोई हॉबी क्लासेस ज्वाइन करो। एंड जब बहुत काम का बर्डन लगे तो दूसरों को काम डिवाइड करना सीखो, दूसरों को काम बताना सीखो विदाउट एनी हेजिटेशन। जिन लोगों के लिए आप इतने एफर्ट्स लगा रहे हो, इतने प्रयास कर रहे हो, अगर उन्हें आप काम बता दोगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है, तो हेजिटेट मत हो। नेक्स्ट कार्ड द सोर्स का कार्ड है। राधे राधे। भगवान कृष्ण आपको कहना चाहते हैं कि डिवाइन, यूनिवर्स, भगवान कृष्ण, राधा सब आपके साथ हैं। जिनको भी आप मानते हो वो सुप्रीम पावर आपके साथ है, आपके पास है, तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एक रफ साइकिल है, एक बुरा टाइम है जो ऑलमोस्ट ओवर होने वाला है, एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है, आपको ब्लेसिंग्स मिलने वाली है, आपकी मैनिफेस्टेशंस, आपकी प्रेयर्स कबूल होने वाली है। राधे राधे। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना है? इसके लिए आपको करना है कि आपको हिम्मत नहीं हारनी है, गिव अप नहीं करना है। ओवरबर्डन फील करते हो तो काम को डिवाइड करो, मेडिटेशन, कोई हॉबी क्लासेस ज्वाइन करो, कोई मेडिटेशन सेंटर ज्वाइन करो, योगा सेंटर ज्वाइन करो। यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपको मिल रही हैं, यूनिवर्स आपके साथ हैं, वो आपको गाइड कर रहे हैं, वो आपको ब्लेस कर रहे हैं। और सोर्स का कार्ड मुझे ये भी बताता है कि आपके मैनिफेस्टेशंस, आपकी प्रेयर्स बहुत जल्दी कबूल हो रही हैं, आपके हार्डवर्क पे ऑफ कर रहे हैं। आपको हिम्मत नहीं हारनी है, डिवाइन को सरेंडर करना है, over burden and over stress feel नहीं करना है। वन मोर कार्ड, अलोननेस। बहुत सारे लोग, सॉरी फ्रेंड्स, बाहर से थोड़ा सा नॉइज़ आ गया था। राधे राधे। लॉर्ड कृष्णा आपको कहना चाहते हैं कि अगर आप लाइफ में बहुत तन्हा, अकेला, मायूस, over burden and over stress feel करते हो, आपको लगता है कि आपका कोई सहारा नहीं है, आपको कोई समझता नहीं है, आप ही हमेशा औरों की परवाह करते हो, आप ही हमेशा औरों की केयर करते हो, वर्क प्लेस हो या फैमिली हो या घर हो, हर जगह आप ही एफर्ट्स लगाते हो, लेकिन रिटर्न में लोग आपकी वैल्यू नहीं करते। तो सबसे पहले आपको अपनी वैल्यू खुद करनी है, सबसे पहले आपको अपनी वैल्यू खुद करनी है। थोड़ा सा सेल्फिश बनने में कोई बुराई नहीं है, देन डेफिनेटली लोग आपको अंडरस्टैंड भी करेंगे, आपके एफर्ट्स को समझेंगे भी, आपकी वैल्यू भी करेंगे। And one more card, clinging to the past. Radhe Radhe. Lord Krishna कहना चाहते हैं आपको कि अगर आपके पास्ट के, भूतकाल के आपकी लाइफ में कुछ इश्यूज चल रहे हैं जिनसे आप ट्रिगर होते हो, तो उन इश्यूज को भूल कर उनमें से बाहर निकलने की कोशिश करो, बिकॉज वो पास्ट था, वो वापस नहीं आएगा। लेकिन होता क्या है कि प्रेजेंट में उसके बारे में सोच सोच के पहले तो आप अपना प्रेजेंट ख़राब कर रहे हो एंड देन अपना फ्यूचर भी। वो पास्ट था। सॉरी फ्रेंड्स, आज Radha Krishna के संदेश आप तक पहुंचने में बहुत डिस्टर्बेंस हो रही है, बट ये संदेश आप तक पहुंचेंगे। तो क्लिंजिंग टू द पास्ट, भगवान कृष्णा कह रहे हैं कि पास्ट पास्ट था, उसको वहीं छोड़ दो, प्रेजेंट में जियो एंड फ्यूचर को प्लान करो। One more card for you, new vision. नए तरीके से आपने अपनी लाइफ को सेट करना है, नए तरीके से लाइफ को सोचना है, लाइफ में प्लान करना है, नए तरीके से नई राहों को चुनना है, नए तरीके से नई स्ट्रैटेजी बनानी है। न्यू अपकमिंग्स आपकी लाइफ में आ रहे हैं बिकॉज डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके साथ है। राधे राधे। ये उन लोगों की लाइफ में आ रही है जो भगवान कृष्णा के दिए हुए संदेशों को समझ रहे हैं, उनके एडवाइजेस को फॉलो कर रहे हैं। One more card, Radhe Radhe. अपनी लाइफ का कंट्रोल और सबसे पहले अपने मन और अपने दिमाग का कंट्रोल आपके खुद के हाथों में होना चाहिए। जब तक आपके मन का कंट्रोल आपके हाथों में नहीं है, आपके ब्रेन का कंट्रोल आपके हाथों में नहीं है, तब तक लाइफ आपके कंट्रोल में नहीं है। आपकी लाइफ आपने पहले ही दूसरों के कंट्रोल में दे दी है, फिर और लोग तो उसका फ़ायदा उठाएंगे ही। फिर आप बोलोगे कि हमारी कोई वैल्यू नहीं करता, हमारी कोई केयर नहीं करता, हमारे एफर्ट्स को कोई आ, समझता नहीं है।
हमारे जो सेक्रीफाइसेस हैं उनकी कोई वैल्यू नहीं है। हम करते जाते हैं, लोग लेते जाते हैं, लेकिन उसकी वैल्यू नहीं करते, बिकॉज अभी तक आपने अपने दिल और दिमाग को कंट्रोल में किया ही नहीं है। आपका दिल कहता है कि सामने वाले के पीछे पीछे घूमो, आप उनके पीछे पीछे घूमते हो। आपका दिमाग कहता है कि वो वैल्यू नहीं कर रहा, उसे हट जाओ, आप हटने लगते हो। लेकिन सबसे पहले आपको दिल और दिमाग को कंट्रोल में करना है, बैलेंस करना है और एक मैच्योर पर्सन की तरह लाइफ को हैंडल करना है। नेक्स्ट मैसेज है सिजोफ्रेनिया। आप में से बहुत लोग हमेशा क्रॉस रोड पे फील करते हैं खुद को। बहुत ही खूबसूरत सी बांसुरी बाहर बजने लगी है। राधे राधे। सिजोफ्रेनिया इज इम्प्लाइंग कि आप हमेशा अपने आप को क्रॉस रोड पे पाते हो, दोराहे पा-, पे पाते हो। आपको नहीं समझ में आता कि आपको फैमिली चूज़ करनी है, अपने किसी लाइफ पार्टनर को चूज़ करना है, किसी रिलेशनशिप में रहना है या मूव ऑन करना है, या फिर किसी जॉब को ज्वाइन करना है या वहाँ पे स्टे करना है या वहाँ से रेजिग्नेशन देना है। तो कई चीज़ें हैं, जब भी आपको डिसीज़न लेना होता है अक्सर आप कंफ्यूज्ड हो जाते हो। तो डिवाइन Radha Krishna आपको कहना चाहते हैं कि ऐसे में अपनी इंट्यूशन को फॉलो करो, और इंट्यूशन को वो लोग फॉलो कर पाते हैं जो शांत रहते हैं, मैच्योरली अपनी लाइफ को डील करते हैं, बैलेंस रहते हैं, मेडिटेशन करते हैं और रिलैक्स रहते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, एक्चुअली बाहर नॉइज़ बहुत है, तो जब भी आप क्रॉस रोड पे पाएँ, दो राहें पे पाएँ, तो अपने इंट्यूशन को सुने, अपने मन को सुने और उसको फॉलो करें। पेशेंस, राधे राधे। डिवाइन कृष्णा, Radhe Krishna आपको कहना चाहते हैं कि अभी आपको कुछ चीज़ों के लिए पेशेंस एंड सब्र रखना पड़ेगा। कुछ थिंग्स का डिवाइन टाइमिंग नहीं आया, जब डिवाइन टाइमिंग आएगा तब वो थिंग्स ऑटोमेटिकली हो जाएंगी। तब तक अगर आप इम्पेशेंट हो जाएंगे तो आप अपनी एनर्जीज को ही लो फील करेंगे। तो फ्रेंड्स, कुछ चीज़ों में भगवान कृष्णा कह रहे हैं कि आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है, सब्र रखने की ज़रूरत है, रिलैक्स रहने की ज़रूरत है। जो चीज़ें अभी होके नहीं दे रही उनको फ्यूचर पे छोड़ दो, बिकॉज उनका टाइम अभी नहीं आया। Last message for you, then हम चेक करेंगे कि ये Janmashtami आपके लिए क्या khushiyan lekar आएगी। We are the world, Radhe Radhe. Lord Krishna आपको कहना चाहते हैं कि आपको घर, फैमिली, परिवार, इनका सुख डेफिनेटली प्राप्त होगा। सेकेंड थिंग इज दिस कि अपनी फैमिली से मिलकर चलो, उनके साथ अच्छी कंपैटिबिलिटी बनाकर चलो, ठीक है। एक होता है समटाइम बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमेशा हम ही काम करते हैं लेकिन बाकी कोई सपोर्ट नहीं करता। तो एक्चुअली क्या होता है, किसी भी रिश्ते में जब हम सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेते हैं तो सामने वाले को वो काम करने की आदत रहती ही नहीं, और एक टाइम के बाद क्या हो जाता है कि वो सिर्फ अपने ही कामों में या फिर अपने ही, अ, मन की खुशियों में सेल्फ सेंटर्ड हो जाता है। तो वो आपकी केयर करना बंद कर देते हैं। तो शुरू से ही थिंग्स को बैलेंस में लेकर चलें। अगर थक रहे हैं अपने कामों को डाइवर्ट करें, बीमार हैं अपने काम औरों को सौंपें, किसी दिन नहीं मन कर रहा है तो बाहर जाएं, घूमें फिरें, इंजॉय करें, एक दिन का ऑफ भी लें। ये स्पेशली सभी गृहिणियों के लिए हैं जो हमेशा घर में रहती हैं, पूरी फैमिली की केयर करती हैं, लेकिन उनकी केयर कोई नहीं कर पाता। वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपने शुरू से ही सबकी केयर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी ज़्यादा ले ली कि वो आपको समझ ही नहीं पा रहे कि कभी आपको भी तकलीफ़ हो सकती है। तो इसलिए कहते हैं कि ओवर स्ट्रेस लेने से या फिर ओवर बर्डन होने से अच्छा है थोड़े थोड़े काम औरों को बताते रहें ताकि औरों को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ समझ में आए, कुछ काम करने की आदतें बनी रहें और आपकी इम्पोर्टेंस को भी वो समझें। जब वो थोड़ा सा काम खुद करेंगे और बहुत सारा काम आप करेंगे तो वो समझेंगे कि आप कितना काम हैंडल करते हो। सबके लिए है ये थिंग। अब हम चेक कर रहे हैं कि डिवाइन आपके लिए Janmashtami के बाद क्या khushiyan lekar आने वाली है। पहला कार्ड है प्लेफुलनेस, राधे राधे। बहुत ही रिलैक्स एनर्जी Janmashtami के बाद आप फील करोगे। आपको लगेगा आप जैसे हवा में उड़ रहे हो। आप खुद के लिए वर्क करोगे, खुद को एंटरटेन करोगे, कहीं मूवी देखने जाओगे, कहीं घूमने जाओगे, कहीं फ्रेंड्स के साथ पार्टी करोगे, खुद के लिए जियोगे, एक नया स्टेप लोगे, खुद में बहुत हैप्पी और हल्का फील करोगे और बहुत ही रिलैक्स फील करोगे। काफ़ी इंजॉय करने वाले हो। थंडरबोल्ट, अगर कुछ नेगेटिविटी आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी तो उस उसको छोड़कर, उसको लेट गो करके डेफिनेटली आप खुद की लाइफ के लिए आगे बढ़ोगे और एक नए स्टेप में आगे जाओगे। पॉसिबिलिटीज़, कुछ थिंग्स को लेकर आप काफ़ी कॉन्फिडेंट रहोगे कि उनकी पॉसिबिलिटी है कि वो फ्यूचर में हो जाएंगी। वन मोर कार्ड, क्रिएटिविटी। तो Janmashtami creativity is implying Radhe Radhe कि आप में से कई लोगों की मैरिजेस हो सकती हैं, रीयूनियन हो सकता है, रिकन्सिलेशन हो सकता है। एंड वहीं अगर आपके घर गृहस्थी फैमिली में कोई प्रॉब्लम थी तो वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। आप लोग कहीं घूमने जाओगे, हैप्पी टाइम स्पेंड करोगे, सारी नेगेटिविटी को रिलीज़ करके आगे बढ़ोगे। और ये उन लोगों के साथ हो रहा है जिनको विश्वास है कि उनके लाइफ में आगे सब कुछ अच्छा होगा, जो आगे सब कुछ हो, अच्छा होने की पॉसिबिलिटी में बिलीव करते हैं, मैनिफेस्टेशंस एंड प्रेयर्स करते हैं। आप कहीं विदेश घूमने जा सकते हो, आपकी कोई फॉरेन ट्रिप जो है सक्सेसफुल हो सकती है, आपका फॉरेन सेटलमेंट हो सकता है, आपको कोई नई जॉब, कोई नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, आपका नया घर बन सकता है। ये सारी चीज़ें Janmashtami के बाद हो जाएंगी, होनी शुरू हो जाएंगी, बिकॉज आप नेगेटिव एनर्जीज़ को रिलीज़ करके पॉजिटिव एनर्जीज़ में जा रहे हो। तो ये थी आपकी रीडिंग, आपको कैसी लगी? पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching. Bye for now. Have a good day. Take care.